तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 4th semester के political science यानी राजनीति शास्त्र के एमसीक्यू टाइप के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा लगी है political science की और BA 4th semester के हैं तो उनको वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए, काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है कि द रिपब्लिक किसकी रचना है। ठीक है, एक पुस्तक है, एक रचना है जिसका नाम है द रिपब्लिक। तो इन ऑप्शनों में से कौन सा सही जवाब होगा, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें द रिपब्लिक रचना जो है कौन से विद्वान की रचना है, ये आपको बताइए कमेंट सेक्शन में। चलिए बताइए। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्लेटो की है। अगला है कि स्टोइक से प्रभावित था, तो स्टोइक से कौन प्रभावित था ये बताइए। चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आपको मालूम है तो। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, कौन प्रभावित था, सिसरो। ठीक है, अगला है कि दर्शन और अलंकार शास्त्र का सॉरी दर्शन और अलंकार शास्त्र का समन्वय आदर्श राज्य को प्रस्तुत करता है, ये बात कौन से विद्वान ने कही है, उनका नाम है सिसरो ने कही है। सी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि सिसरो के अनुसार इसमें कौन सही है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं इसलिए इग्नोर ही कर देंगे, फिलहाल जवाब इसका बी हो जाएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट नहीं इसलिए इग्नोर कर देंगे। अगला है कि सिसरो के अनुसार कौन सा शासन का सर्वोत्तम रूप है, तो इन ऑप्शनों में सिसरो का जो सबसे सर्वोत्तम या सबसे ऊंचा जो रूप है वो है राजशाही अभिजात वर्ग और लोकतंत्र का मिश्रण, इसलिए सही जवाब सी होगा। अगला कि किसने कहा कि सिसरो का दर्शन स्टोइक दार्शनिकों के विचारों का संकलन मात्र है, तो यह बात कही है सेबाइन ने, सही जवाब ए नंबर होगा। अगला कि मार्क एंटनी के आदेश से किसका सिर कलम कर दिया गया था, तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सिसरो। ठीक है, किसके मार्क एंटनी के आदेश से किसका सिर कलम कर दिया गया था, तो किस चीज किस किसका कर दिया गया था, सिसरो का कर दिया गया था, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि पाम्पी और जूलियस सीजर के बीच हुए युद्ध में सिसरो ने इसका पक्ष लिया है, यानी किस चीज किसका पक्ष लिया इन ऑप्शनों इन ऑप्शनों में से, तो ध्यान रखेंगे पाम्पी का पक्ष लिया, सही जवाब ये होगा। अगला सिसरो की हत्या यानी कि मृत्यु हुई थी कब, तो सिसरो यानी कि सिसरो की हत्या यानी कि मृत्यु जो हुई थी ध्यान रखेंगे वो हुई थी तैंतालीस ईसा पूर्व में, सही जवाब बी होगा। अगला है कि संत थॉमस एक ठीक एक्विनोस का जन्म कहाँ हुआ था, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, आ चुका है कई बार, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नंबर। ठीक है, एक एक वनों में, बी नंबर सही जवाब। अगला कि संत थॉमस एक्विनोस सोलह वर्ष की अवस्था में किस शिष्य संप्रदाय का सदस्य बना, तो उस संप्रदाय का नाम था डोमिनिकल, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि एक्विनास की मृत्यु कब हुई थी, तो एक्विनास की जो मृत्यु है ध्यान रखेंगे प्रमुख प्रश्न है बारह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुई थी, सही जवाब हो जाएगा ए नंबर। अगला है कि पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स एवं एथिक्स पर किसने टीकाएं लिखी हैं, तो पॉलिटिक्स एवं एथिक्स पे जो टीकाएँ लिखी हैं उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक्विनास ने लिखा है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि द रूल ऑफ प्रिंसेज किसकी रचना है? तो द रूल ऑफ प्रिंसेज जो है ये रचना है एक्विनास की। सही जवाब ए नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि सुमा थियोलॉजिक किसकी रचना है? तो सुमा थियोलॉजिक जो रचना है ये है एक्विनास जी की। सही जवाब बी नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि सुमा कंट्रा जेंटाइल्स किसकी रचना है? तो ये जो रचना है एक्विनास की ही है। सही जवाब ए ही हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला है कि सभी प्राणियों में मनुष्य ही एक ऐसा प्राणी है जिसके पास शरीर और आत्मा दोनों का संयोग है, ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये कथन जो है, ये जो लाइन है ये कही गई है प्रमुख विद्वान एक्विनास के द्वारा। सही जवाब ए हो जाएगा। अगला कि किस विचारक ने ज्ञान प्रकृति ब्रह्मांड और समाज का श्रृंखलाबद्ध माना है? मतलब कि श्रृंखला किसी चीज़ की, मतलब कि श्रृंखला मतलब कि कलेक्शन, ठीक है, सारी चीज़ें एक साथ। तो सही जवाब इसका हो जाएगा आ, क्या हो जाएगा बताइए कमेंट सेक्शन में, आपको मालूम है तो बेशक बता सकते हैं। सही जवाब इसका हो जाएगा सभी प्राणियों में मनुष्य एक एक ऐसा प्राणी जिसके पास शरीर आत्मा दोनों है, दोनों का संयोग है, ये कथन है एक विनाश का। सही जवाब इसका हो जाएगा कौन सा, आ, अपने जाना ए नंबर। अगला किस विचारक ने ज्ञान प्रकृति ब्रह्मांड और समाज को श्रृंखलावाद माना है? तो प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे। सही जवाब इसका हो जाएगा डी नंबर एक्विनास। अगला है कि निम्न में से किसने अरस्तु के समान दास प्रथा को स्वाभाविक मानकर उसका समर्थन किया है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है एक्विनास, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि संत टॉमस एक्विनास ने दो पुराने विचारकों के विरोधी सिद्धांतों में एकता स्थापित की है, वो कौन से विद्वान है? तो ध्यान रखेंगे बीस नंबर का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अरस्तु एवं अगस्टाइन। अगला है कि मैक्सी ने किस विचारक को मध्ययुग का स्वर्गीय अरस्तु कहकर पुकारा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक्विनास ने। अगला है कि एक्विनास किस शासन प्रणाली का प्रबल समर्थक था, मतलब किस चीज़ का समर्थक था, किसका सपोर्ट करता था? तो जिस चीज़ का सपोर्ट करता था वो प्रजातंत्र का सपोर्ट करता था, इसलिए सही जवाब ये होगा। अगला है कि किस विचारक को मध्ययुगीन विश्वविद्यालयवाद का सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि माना गया? ठीक है, तो तेईस नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो। ठीक है, तेईस का जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, संत टॉमस एक्विनास। ओके, अगला कि किस विचारक ने अरस्तु की कृतियों और विचारों का पुनरुज्जीवन किया है? ठीक है, पुनरुज्जीवन किसने किया है ये आपको बताना है, तो ध्यान रखेंगे। चौबीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक्विनास ने ही किया है, ए नंबर सही जवाब होगा। अभी जो प्रश्न आपको देखने को मिल रहे हैं ये, ये ज़्यादातर क्वेश्चन एक ही प्रमुख विद्वान और वैज्ञानिक से जुड़े हैं, इसलिए लगातार एक ही सही हो रहा। लेकिन जब आपकी परीक्षा होगी तो सभी प्रश्न एक ही साथ एक ही जो प्रमुख विद्वान हैं उनसे संबंधित नहीं होंगे, सब अलग-अलग भिन्न भिन्न होंगे, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक, कंफ्यूज मत होइएगा। अगला प्रश्न है आप लोगों के समझते एक्विनास के विचार किस विषय पर अरस्तु से मेल नहीं खाते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राज संबंधी विचार हैं जो कि मेल नहीं खाते एक दूसरे के, एक जैसे मत नहीं है। डी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि एक्विनास ने कानूनों को कितने श्रेणियों में बांटा है? तो एक्विनास ने कानूनों को जितनी श्रेणियों में बांटा है उनकी जो संख्या है वो है चार, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि संत थॉमस एक्विनास किस प्रकार के कानून को सर्वोपरि स्थान दिया है? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे वो कानून का नाम है शाश्वत कानून, सही जवाब ए होगा। प्रमुख प्रश्न है, कई बार रिपीटेड है, तो ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि किस प्रकार के कानून का संबंध ईश्वरीय, ठीक है, ईश्वरीय विवेक से मान मानना जाता है, फिर मानता है। हालांकि आपको ब्लर दिख रहा है लेकिन मैं क्वेश्चन पढ़ के आपको सुना ही दे रहा हूँ। किस प्रकार के कानून का संबंध ईश्वरीय विवेक से मानता है, ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा अट्ठाईस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, शाश्वत कानून से। अगला कि एक्विनास की प्रसिद्ध कृति कौन सी इन ऑप्शनों में स्थित? तो एक्विनास की जो प्रसिद्ध कृति है, रचना है, उसका नाम है सुम्मा थियोलॉजिया, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि किस विश्वविद्यालय ने एक्विनास को धर्म के आचार्य की उपाधि प्रदान की है? तो ध्यान रखेंगे इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, पेरिस विश्वविद्यालय के, ठीक है, कहाँ के? पेरिस विश्वविद्यालय के। अगला है कि भगवान योग्य जातियों को ही राजनीतिक सत्ता प्रदान करता है, ये कौन से विद्वान का कथन है? कथन है, कौन से विद्वान की लाइन है? तो भगवान योग्य जातियों को ही राजनीतिक सत्ता प्रदान करता है, ये कथन जो है कहा है थॉमस एक्विनास ने, सही जवाब ए होगा। अगला कि किसने कहा कि प्रजातंत्र सर्वश्रेष्ठ शासन है क्योंकि यह ऐश्वर्य शासन के सर्वाधिक अनुरूप है, ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, बत्तीस का, बत्तीस का सही हो जाएगा। कमेंट में बताइए अगर आपको मालूम है, ठीक है, थॉमस एक्विनास सही जवाब डी होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कौन सा विचारक पापियों को दंड देना ईश्वरीय व्यवस्था मानता है? ठीक है, तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है थॉमस एक्विनास, सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला है कि राजा की इच्छा, आदेश या कानून विवेक पर आधारित नहीं है तो वह कानून नहीं, अधर्म है, दुराचार है, ये बात के उनसे विद्वान ने कही है, तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है थॉमस एक्विनास, सही जवाब हो जाएगा सी नंबर। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक संत थॉमस एक्विनास द्वारा द्वारा लिखी मतलब द्वारा नहीं लिखी गई है? तो ध्यान रखेंगे जो जो आपका पैंतीस नंबर प्रश्न दिख रहा है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, डार्क एज।
अगला प्रश्न है कि संत थॉमस एक्विनास कृत विधि के वर्गीकरण के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सी विधि सम्मिलित नहीं है? इन ऑप्शनों में से, ठीक है, तो वो विधि सम्मिलित नहीं है, वो सामान्य विधि है जो कि सम्मिलित नहीं है, ध्यान रखेंगे। अगला कि कानून वस्तुओं की प्रकृति या स्वभाव से उत्पन्न होने वाले आवश्यक संबंध हैं, यह विचार निम्नलिखित में से कौन से विद्वान ने प्रतिपादित किया है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, मंटेस्क्यू, ठीक है, मंटेस्क्यू, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि कौन मध्य युग का प्रसिद्ध विचारक था? ठीक है, तो इन ऑप्शनों में से जो मध्य युग का प्रसिद्ध विचारक था उसका नाम था थस, ठीक है, संत थॉमस एक्विनास। अगला है कि मध्य युग का अरस्तु कौन है? तो मध्य युग का जो अरस्तु है उसका नाम है एक्विनास, सही जवाब सी नंबर, नहीं नहीं, वह कौन, कौन मध्य युग का प्रसिद्ध विचारक की बात हो रही है, ठीक है, तो विचारक जो संत थॉमस एक्विनास जी हैं, ठीक है, सही जवाब बा नंबर होगा, बी नंबर यानी कि। अगला कि मध्य युग का अरस्तु कौन था? तो मध्य युग का जो अरस्तु है वो माना जाता था किसको? एक्विनास को, सही जवाब होगा सी नंबर। अगला कि सेंट अगस्टाइन का जन्म कहाँ हुआ? तो सेंट अगस्टाइन का जो जन्म है, ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, इनका जन्म आ, मिलान में हुआ था, सही जवाब हो जाएगा सी नंबर। अगला प्रश्न है कि सेंट अगस्टाइन ने कुछ वर्षों तक किस धर्म का पालन किया था? तो सेंट अगस्टाइन ने कुछ वर्षों तक जिस धर्म का पालन किया था, ठीक है, उस धर्म का नाम है मिनिचियन धर्म, ठीक है, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि सेंट अगस्टाइन की प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? तो सेंट अगस्टाइन की जो प्रमुख पुस्तक है, ठीक है, उसका नाम है सभी करो, ठीक है, सभी सभी कारोक्ति, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला कि सेंट अगस्टाइन किस धर्म प्रांत के धर्माच्छा, ठीक है, धर्माध्यक्ष थे? तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा option number B, Hippo. Hippo का सेंट अगस्टाइन धर्म प्रांत के धर्म, ठीक है, अध्यक्ष थे, ठीक है, धर्माध्यक्ष थे। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अगस्टाइन, एक मिनट, हाँ, सेंट अगस्टाइन किस यूनानी दार्शनिक से प्रभावित थे? तो ध्यान रखेंगे उसका नाम है, बहुत प्रमुख प्रश्न है। देखिए सेंट अगस्टाइन किस यूनानी दार्शनिक से प्रभावित थे? तो उनका नाम है प्लेटो। प्लेटो से बहुत ज़्यादा इनको इंस्पिरेशन मिलती है। अगला कि दो राज्यों का सिद्धांत किसने दिया है? तो दो राज्यों का जो सिद्धांत है वो दिया सेंट अगस्टाइन ने, सही जवाब इसका नंबर होगा। अगला है कि सेंट अगस्टाइन का, सॉरी, सेंट अगस्टाइन पर सबसे अधिक किसका प्रभाव था इन ऑप्शन में से? तो सैंतालीस नंबर का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑटो महान, ठीक है। तो सेंट अगस्टाइन का सबसे अधिक प्रभाव जो है वो ऑटो, ठीक है, महान का है, सही जवाब हो जाएगा डी नंबर। अगला कि सांस्कृतिक, सांसिक, ठीक है, संसार, सांसारिक नगर का संबंध शरीर से होता है, सांसारिक नगर का संबंध शरीर से होता है और ईश्वरीय नगर का आत्मा से, ये कथन कौन से विद्वान ने कही है? तो ये प्रमुख विद्वान ने कही जिनका नाम है सेंट अगस्टाइन, सही जवाब सी होगा, ठीक है।
प्रश्न है कि ईश्वर, ठीक है, ईश्वरीय राजशक्ति है वह कभी नष्ट नहीं होती, इसके विपरीत सांसारिक राज्य अवश्य ही नश्वर हैं। ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ध्यान रखेंगे ये जो लाइन है, ये प्रमुख जो बात है ये है सेंट अगस्टाइन की। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला कि पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली के किस नगर से माना जाता है? तो पुनर्जागरण का आ, जो प्रारंभ है, ठीक है, ध्यान रखेंगे वो फ्लोरेंस नगर, ठीक है, से माना जाता है। सही जवाब हो जाएगा सी नंबर। अगला प्रश्न है कि पुनर्जागरण का अग्रदूत, ठीक है, पुनर्जागरण का अग्रदूत अग्रदूत जो होता है वो किसे माना जाता है? तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा option number B Dante. Dante Dante द्वारा ये आपका स्ट्रक्चर पूरा चेक किया जाएगा, उसके बाद ये होगा जो होना होगा। ठीक है, और लिखा है कि आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतन किसे माना जाता है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, तो माना जाता है, ध्यान रखेंगे, फ्लोरेंस नगर। ठीक है, क्या है? फ्लोरेंस नगर। और ध्यान रखेंगे आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतन किसे माना जाता है? तो आपको मैंने बता ही दिया, बावन नंबर जो प्रश्न इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैकियावेली। आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतन माना जाता है मैकियावेली को, सही जवाब बी होगा। अगला कि the last judgement and the call of man किसकी कृति है? ठीक है, तो ध्यान देने वाली बात है। तिरपन नंबर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A Michelangelo. ठीक है, अगला प्रश्न है कि इंग्लैंड के लेखक थॉमस मूर ने अपनी ए, किस पुस्तक में आदर्श समा, समाज का चित्र प्रस्तुत किया है? ठीक है, तो ये प्रश्न इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इसको इग्नोर करेंगे। अगला है कि पृथ्वी सौरमंडल का केंद्र है, इसका खंडन सर्वप्रथम किसने किया है? ठीक है, तो जिसने किया है इसका खंडन उनका नाम बताना है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कॉपरनिकस। ठीक है, बी नंबर। अगला कि धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत कौन सी सदी में हुई थी? तो धर्म सुधार आंदोलन की जो शुरुआत है, ठीक है, वो सोलहवीं सदी में हुई। सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे। ठीक है, कि दांते के बाद पुनर्जागरण की भावना का श्रेय देने वाला दूसरा व्यक्ति कौन था? ठीक है, तो बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है। ठीक है, तो वो था यूरोपिया। ठीक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट। अगला प्रश्न है कि पुनर्जागरण का प्रारंभ या फिर आरंभ इटली के किस नगर से माना जाता है? ठीक है, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो आपको बताना है, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है। ठीक है, अगला है कि पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे माना जाता है? तो पुनर्जागरण का अग्रदूत है, ठीक है, जिसको माना जाता है, ठीक है, उनका नाम बताना है, उनका नाम है दांते। सही जवाब इसका हो जाएगा बी नंबर। अगला है कि विश्व आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतन किसे माना जाता है? ठीक है, तो सही जवाब इसका बावन नंबर हो जाएंगे। ठीक है, बावन नंबर हो जाएगा इसका सही जवाब। हाँ, ठीक है, मैकियावेली हैं। अगला कि the last judgement and the call of man किसकी कृति है? ठीक है, तो ये जो कृति है माइकल एंजेलो की, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ओके।
ठीक है, तो इसी तरह आपको यहाँ पर करीब करीब हमने साठ इकसठ क्वेश्चन इस पीडीएफ में इंक्लूड कर दिया, जो कि पीडीएफ सहित आपको मिल जाएगी। जो भी छात्र में Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे उन्हीं को पीडीएफ मिल जाएगी, वो भी आंसर सहित। और Telegram व्हाट्सएप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज्वाइन होकर आप लोग मैसेज कर दीजिएगा। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको समय रहते सारी अपडेट मिलती रहे। जय हिंद।